हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? तो स्टूडेंट्स का एक कमेंट आया कि सर हमें तरीका बताइए, स्ट्रेटजी बताइए कि Economics के क्वेश्चन पेपर को किस तरह से आंसर शीट में लिखा जाए। देखिए, लिखा क्या जाए ये आपके दिमाग में होता है, आप लिखेंगे मैं नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको कोशिश करता हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसे पॉइंट्स बताऊँ ताकि Economics को आप अच्छे से अच्छे लिख के ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेके। कई सारे बच्चों ने कहा कि सर आपके Economics में कितने नंबर है, मैंने बताया तो सर कहा कि सर इतने नंबर मेरे भी आ जाए, कैसे लिखा। देखिए, लिखने का तरीका सबका अपना अपना होता है, लेकिन कुछ चीज़ों को फॉलो करना ज़रूरी है। अगर आपको मैक्सिमम नंबर हुए हंड्रेड परसेंट मार्क्स लेना है तो कहीं क्वेश्चन पेपर अस्सी का होता है, कहीं हंड्रेड का होता है, लेकिन फिर भी हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा नंबर किस तरह से मिले। देखिए, जब हम, क्योंकि मैं खुद को बोर्ड cbse बोर्ड में कॉपी चेक करने जाता हूँ, तो कॉपी चेक करते वक्त आपकी कॉपी में तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। नंबर एक आपकी हैंडराइटिंग, नंबर टू आपका कंटेंट, नंबर थ्री आपका प्रेजेंटेशन। हम जब देखते हैं कि हैंडराइटिंग, जिसकी हैंडराइटिंग जितनी अच्छी होती है दिमाग के ऊपर, उसके लिए उतना ही अच्छा पॉजिटिव रिस्पांस होता है। तो अपनी हैंडराइटिंग, हैंडराइटिंग अच्छी होने का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल ए वन तरीके प्रिंटिंग राइटिंग में नहीं, अच्छी होने का मतलब तो साफ सुथरा लिखना है, कटिंग नहीं होनी चाहिए, प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए, क्वेश्चन को लिखने का तरीका अच्छा होना चाहिए, इससे आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी होती है। और साथ ही साथ है कंटेंट, कंटेंट का मतलब आपने क्या पढ़ा क्या लिखा, ये सब चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और मायने रखती है Board Exam में। तो मैं एक बोर्ड एग्ज़ाम उत्तराखंड बोर्ड का एक क्वेश्चन पेपर मेरे पास Economics का, उसको मैं थोड़ा सा लिख के बताऊंगा कि एक्चुअली में आप कॉपी में किस तरह से आंसर लिखेंगे, हेडिंग कहाँ से डालेंगे, सब हेडिंग कैसे डालेंगे, इन सब चीज़ों को मैं एक थोड़ा सा दो मिनट में लिख के बताऊंगा ताकि आपको डाउट ना हो और कॉपी जब आपके आप भी उसी तरीके से लिखने की कोशिश करेंगे। बाकी बहुत सारी चीज़ें मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि क्वेश्चन पेपर को किस तरह से मैनेज करें, टाइम मैनेजमेंट क्या है, ये कई सारी चीज़ें मैंने आपको बता चुका हूँ। लेकिन उसके बावजूद भी जरूरी ये है कि Economics, क्योंकि मेरा मेन सब्जेक्ट Economics है और आप भी Economics के स्टूडेंट हैं, तो आपको इस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए। चलिए मैं विद एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से लिखा जाता है, कॉपी को किस तरह से मेंटेन किया जाता है Economics के लिए। चलिए कॉपी में डियर स्टूडेंट, कुछ इस तरह से आपको कॉपी मिलती है। फिलहाल मैंने केवल जो है अंदर का पेज लिया है, बाहर वाला पेज मैंने हटा दिया है क्योंकि Board Exam का है वो दिखाना सही नहीं है, क्योंकि आपके बोर्ड में कॉपी जो होती है फ्रंट पेज होता है जहाँ पर आपको अपना इंट्रोडक्शन देखना होता है, नेम रोल नंबर वगैरह लिखना होता है, वो एक पेज अलग होता है। उसके बाद अंदर से आपको इस तरह से होगा जहाँ पर आपका कोड दे रखा होगा, इस तरह से बना हुआ डॉट डॉट बना हुआ, ठीक है। ये मैंने उत्तराखंड बोर्ड की एक जो है आंसर कॉपी ली हुई है, जो कि उसी का डेमो है उत्तराखंड बोर्ड का, उसको मैंने अपने हाथों से ये पेज वगैरह बनाया है, उस तरह से बना हुआ होता है उत्तराखंड बोर्ड जिस तरह से होता है, ठीक है ना। और मेरे पास जो क्वेश्चन पेपर है दो हज़ार बीस का है, 2020 में उत्तराखंड में जो पेपर होता है Economics का वो लिए, इसको मैं बताता हूँ किस तरह से। सबसे पहले देखिए आपको क्या करना है, 15 मिनट में जो सब चीज़ें हैं वो पढ़ना है। यहाँ पर ये देख लेना है, पहले ही मैंने बता दिया है किस बोर्ड में कितने कितने Marks में कितने कितने नंबर को कितने कितने शब्दों में लिखना है, वो सब मैं बता चुका हूँ, फिर भी ध्यान रखना, इसको अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद क्वेश्चन पेपर जब आपके सामने आता है तो क्वेश्चन पेपर को अच्छे से रीड करना है। और पहला जो क्वेश्चन होता है फिलहाल एमसीक्यूज़ क्या होता है, क्योंकि ये पुराना है पैटर्न, उत्तराखंड बोर्ड का पैटर्न भी बदल गया है, लेकिन फिर भी मैं बताता हूँ। जैसे सेक्शन ए है, आपको इस सेक्शन ए का पहला आंसर आपको आता है, जो आपको आंसर आता है सबसे पहले क्या करना है, जैसे यहाँ पर मार्जिन नहीं खींचा हुआ है, क्या कीजिए यहाँ पर एक मार्जिन खींच दीजिए, इस तरह से स्केल रखिए और थोड़ा सा मार्जिन खींचना यहाँ पर ज़रूरी है। जैसे ही मैंने मार्जिन खींच दी, मार्जिन खींचने के बाद यहाँ पर आप लिखेंगे सेक्शन ए, यहाँ पर लिख देंगे सेक्शन ए। सेक्शन ए के बाद आप यहाँ पर बेसिकली cbse बोर्ड में ओनली ब्लू पेन ही अलाउ होता है, ब्लैक पेन से नहीं लिखा जाता, सब कुछ ब्लू पेन से लिखना है, हेडिंग भी सब हेडिंग सब कुछ। पहला क्वेश्चन है तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर लिखना है आपको, बीच में नहीं, यहाँ लिखना है आपको, दैट इज उत्तर नंबर 1। ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या है, चुनाव की समस्या क्यों उत्पन्न होती है? चुनाव की समस्या क्यों उत्पन्न होती है, तो आपका आंसर क्या होगा, आंसर सही तरीके से लिखेंगे, एक नंबर का है उस हिसाब से लिखेंगे। तो आपको लिखना है असीमित आवश्यकताओं तथा सीमित साधनों से उत्पन्न समस्या अर्थात सर्वश्रेष्ठ विकल्प को चुनने की समस्या को क्या कहते हैं, चुनाव की समस्या कहते हैं। ठीक है, एक नंबर का है तो इससे ज़्यादा लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये हो गया। अगला जो क्वेश्चन होगा आप जस्ट एक दो लाइन छोड़ देंगे, यहाँ लिखेंगे उत्तर नंबर। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन आता है मांग में परिवर्तन का अर्थ लिखिए। तो ये मांग में परिवर्तन अगर आपको आता है इसका आंसर लिखिए, नहीं आता है तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन आंसर नंबर 3 कर दीजिए। आपको यहाँ पर टाइम वेस्ट नहीं करना है और इसी तरह से आंसर लिखते हुए आगे बढ़ना है। ये तो हो गया शॉर्ट की बात। अब बात करते हैं लॉन्ग क्वेश्चन की। जो लॉन्ग क्वेश्चन आपके इसमें पूछा जाता है, जैसे कि देखिए यहाँ पर लॉन्ग क्वेश्चन पूछा गया 6 नंबरों में, फिलहाल आप 5 नंबर में आता है कि दीर्घकालीन उत्पादन फलन से आप क्या समझते हैं, चित्र की सहायता से स्पष्ट कीजिए। यहाँ पर भी क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम उत्तर नंबर पंद्रह, ठीक है। अब पहला क्वेश्चन है दीर्घकालीन उत्पादन फलन का अर्थ लिखने, जिसका अर्थ लिखने पहले उसकी हेडिंग डाल दीजिए। अब क्या लिखना है, दीर्घकालीन उत्पादन फलन लिख दिया। आप इसका अर्थ लिखें, हेडिंग पड़ गया। अब यहाँ से उसका अर्थ लिखिए, दो लाइन में अर्थ लिख देंगे। सचित चित्र की सहायता से स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर क्या लिखना है आपको, इसका अर्थ लिखना है। आपको एक परिभाषा याद करके रखनी है, इसकी परिभाषा लिखनी है। इसके अलावा इसकी विशेषताएं लिखनी है। विशेषताएं लिखने के बाद आपको यहाँ पर उदाहरण देना है। उदाहरण देने के बाद आपको उसका यहाँ पर उदाहरण देने के बाद उसको साथ साथ एक चित्र भी बनाना है, क्योंकि चित्र की सहायता से इसको स्पष्ट भी करना है। इस तरीके से इससे आपको पूरा एक पेज भर जाएगा, क्योंकि हर चीज़ को दो दो तीन तीन लाइन में एक्सप्लेन करेंगे। आंसर ये होता है आपका लॉन्ग आंसर। जब लिखेंगे अर्थ परिभाषा हेडिंग डालते हुए लिखिए, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चंस के आंसर हेडिंग और सब हेडिंग डाल के लिखेंगे तो आपके मार्क्स जो है अच्छे मिलते हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी रहते हैं, उसको उस हिसाब से सॉल्व करना है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन कोशिश कीजिएगा जो क्वेश्चन आता है उसको पहले सॉल्व करते हुए चलेंगे। इसके अलावा आपका सेक्शन बी आता है, पहला सेक्शन में मान लीजिए आपने दो तीन क्वेश्चन छोड़ दिए, वो जोड़ जोड़ छोड़ दिया वो छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद अगला सेक्शन आता है, अगला सेक्शन जैसे ही आता है पेज पलटिए, सेक्शन नंबर बी लिख दीजिए, उसकी जो भी क्वेश्चन है उसको एक साथ सॉल्व कर। यहाँ पर भी जो क्वेश्चन नहीं आता उसको छोड़ देंगे, तो आपको टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना। इस तरीके से आपकी शीट बिल्कुल साफ, देखिए मेरी राइटिंग भले थोड़ी ख़राब हो, लेकिन मैंने कहीं ओवर राइट नहीं किया है, तो आपको भी ओवर राइट नहीं करना है, इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है। समझ में आ गया ना। इसके अलावा कुछ कन्फ्यूज़न है तो कमेंट बॉक्स में कन्फ्यूज़न को कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो ये तो रही बात कि copy में आंसर kaise likhe। दिमाग में ध्यान में रखिएगा, economics के आंसर को हम बहुत ज़्यादा बड़ा चढ़ा के नहीं लिख सकते। इकोनॉमिक एक ऐसा सब्जेक्ट होता है जिसमें आपको उतना ही लिखना है जितना ज़रूरी है। एक लाइन एक नंबर का है तो ज़रूरी नहीं है कि उसको एक लाइन में कंप्लीट करें, जब तक वो आंसर कंप्लीट नहीं होता है आपको तब तक लिखना है उसको, ठीक है। दूसरी बात यह है, अपने मन से कुछ भी उल्टा सीधा बना के नहीं लिखना है, जो करेक्ट आंसर है उसी को लिखिए। अलग बात है जो आंसर आपको बिल्कुल नहीं आता है उससे रिलेटेड कुछ ना कुछ आप लिखने की कोशिश कीजिए। बिल्कुल नहीं आता कुछ तो आता है, जो आता है आप वही लिखिए, जिससे एग्जामिनर आपको दो तीन आधा जो भी नंबर है वो देने के लिए मजबूर हो जाए। copy को साफ सुथरा बनाए रखिएगा, फालतू के पेजेस भी नहीं छोड़ने हैं कि आपने आंसर नंबर फोर नहीं आता पेज छोड़ दिया बाद में लिखा भी नहीं। जो क्वेश्चन नहीं आता पूरी तरीके से उस टाइम के लिए छोड़ दिए, उसको बाद में अटेम्प्ट कीजिए। फालतू के पेजेस बर्बाद भी नहीं करने हैं। और तीसरी बात ध्यान में ये रखना है कि Economics में जितने ज़्यादा फ्लो चार्ट, डायग्राम, एग्जाम्पल आप दे सकते हैं उतना ही दीजिए, अच्छा रहता है। इससे पेजेस भी भरते हैं, ऊपर से एग्जाम कॉपी चेक करने के ऊपर आपका इंप्रेशन भी पॉजिटिव पड़ता है। इस, इसी तरह से अलग-अलग वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के बीच में ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you and bye.